सो हेलो फ्रेंड्स, मैं आशीष आपका स्वागत करता हूं एक और नए और अमेजिंग वीडियो में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही कमाल का doorbell बनाने वाले हैं और ये जो doorbell है बहुत ही सस्ते में और बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाएगा। और इसमें मैंने बहुत सारे वेस्टेज का यूज किया है, जैसे कि आपके घर में कोई खराब हो चुका LED bulb है, कोई खराब हो चुका मोबाइल चार्जर है, तो उन्हीं सब का मैं यूज करके एक doorbell बनाने वाला हूँ। बहुत ही सस्ते में बनकर तैयार हो जाएगा, लगभग तीस से चालीस रुपए के बीच में बनकर तैयार हो जाएगा, जिसको कि आप अपने घर में इंस्टॉल कर सकते हैं और अपने बहुत सारे पैसे बचा सकते हैं। और इसे इंस्टॉल करना भी काफ़ी इजी है। मैंने वीडियो में सभी कुछ एक्सप्लेन किया है कि आप इसे कैसे बनाएंगे, कैसे अपने घर में लगाएंगे। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। और इसे बनाने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन दबा दीजिए, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, हमें INSTAGRAM पर भी फॉलो कर लीजिए, INSTAGRAM का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं, लेट्स मेक it.
तो दोस्तों इसे बनाने के लिए मैं एक ख़राब हो चुका LED bulb का यूज कर रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी पुराना है, 2019 का है, कब से पड़ा हुआ था। तो मैंने सोचा क्यों ना इसी का यूज़ कर लिया जाए। तो आगे वाला जो सफ़ेद पार्ट है इसको डिफ्यूज़र बोलते हैं, इसको हम निकाल लेते हैं, काफ़ी ईजिली निकल जाएगा। और यहाँ पर हीट सिंक पे कसा हुआ एम है, इसको भी हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पर दो स्क्रू दिए हुए हैं जिसकी जिसको कि खोल कर हम काफ़ी आसानी से इस एम को निकाल सकते हैं। हो सकता है कि कोई कोई एलईडी में ये जो एम है वो सोल्ड की हुई रहती है, तो जो है आप जो है सोल्डिंग हटाकर इसको जो है निकाल लीजिएगा। तो यहाँ पर एक जो है हीट सिंक यहाँ पर लगा हुआ है, अब हमें इसको भी निकालना होगा। तो काफ़ी ईजिली ये निकल जाता है। तो आपने देखा कि कितनी आसानी से ये दोनों जो है निकल गए। यहाँ पर थोड़ी सी बॉडी जो है डैमेज हुई है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं अंदर एक सर्किट लगी हुई है, उस सर्किट को भी हमें निकालना होगा। इन सभी का भी हमें कोई यूज़ नहीं है। तो यहाँ पर जो सर्किट है उसको भी निकालना होगा। चलिए हम इसे निकाल लेते हैं। तो ऊपर जो दोनों टर्मिनल बने हुए हैं इस एलईडी के, वहाँ पर हमें थोड़ा सा हीट देना होगा सोल्डरिंग आयरन से, और ये काफ़ी आसानी से जो हमारी पीसीबी अंदर लगी हुई है वो निकल जाएगी। तो चलिए फटाफट से इसको जो है निकाल लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने हीट दिया काफ़ी आसानी से ये जो सर्किट है वो निकल गई एलईडी में से। अब यहाँ पर हमें इन सभी चीज़ों का यूज़ नहीं है, सिर्फ ये जो हमारी एलईडी है इसकी बॉडी का यूज है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारी एलईडी है वो अब पूरी तरह से खाली हो चुकी है। तो दोस्तों इस एलईडी को हमने खाली कर लिया। चलिए थोड़ी देर के लिए इसको साइड में रखते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों आगे हमें चाहिए होगा एक बजर, और ये जो बजर है आपको बहुत ही आसानी से बाइक रिपेयरिंग के शॉप पे या फिर बाइक के स्पेयर पार्ट्स जहाँ पे मिलते हैं ईजिली मिल जाएंगे, क्योंकि ये जो है ज़्यादातर बाइक्स में यूज होते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो डिफ्यूजर हमने निकाला था एलईडी में से, उसी में हम इसको फिक्स करेंगे। तो दोस्तों इसके यहीं बराबर में हम डिफ्यूजर को थोड़ा सा ऊपर की तरफ काट लेंगे, ठीक है। तो चलिए ऊपर की तरफ थोड़ा सा काटना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास सैंड पेपर है, वैसे हम काटेंगे नहीं, यहाँ पर जो सैंड पेपर है उससे घिस घिस कर इसको जो है आसानी से जो है निकाल देंगे। तो चलिए फटाफट से इसको जो है कर लेते हैं और उसके बाद जो है हम अपने बजर को इसमें फिक्स करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से गैप बन चुका है। चलिए इसको थोड़ा सा और फिनिशिंग देकर इसको थोड़ा सा और बड़ा कर देते हैं ताकि हमारा जो बजर है वो काफ़ी अच्छे से फिक्स हो जाए। तो यहाँ पर ऑलमोस्ट हो चुका है। अब इसमें जो हमारा बजर है काफ़ी अच्छे से फिक्स हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। लेकिन ऊपर में जो स्क्रू कसने के लिए ये बने हुए हैं ना, ये थोड़ा सा जो है दिक्कत कर रहे हैं। तो चलिए उसको हम जो है तोड़कर निकाल देते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास प्लायर है जिसकी मदद से मैं इसको तोड़ दूंगा। काफ़ी ईजिली टूट जाएगा, आप किसी चीज़ से काट वाट भी सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है दोनों साइड के मैंने निकाल दिए हैं। अब जो ये बजर है काफ़ी आसानी से ये जो हमारा डिफ्यूज़र है इसमें लग जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसमें लग चुका है। अब चलिए इसको जो है हम चिपका देते हैं। तो दोस्तों इस बजर को इसमें फिक्स करने के लिए मैं यहाँ पर फेविक्विक का यूज कर रहा हूँ, जिससे कि काफ़ी आसानी से हमारा बजर जो है इसमें चिपक जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो बजर है काफ़ी अच्छे से इस डिफ्यूज़र में फिक्स हो चुका है। अब चलिए इसको हम साइड में रखते हैं और आगे बढ़ते हैं। इस बजर को चलाने के लिए जिन जिन चीज़ों की आवश्यकता होगी उसको हम करना शुरू करते हैं। तो इसके बाद यहाँ पर हमें चाहिए होगा एक मोबाइल चार्जर की सर्किट, और ये जो सर्किट है मैंने एक मोबाइल चार्जर में से निकाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे पास कई और सर्किट्स हैं। तो ये सारी सर्किट है मेरे पास, ये सब भी मोबाइल चार्जर की सर्किट है। और ये जो सर्किट है ये बाजार में बहुत ही ईजिली 10 से 15 रुपए के बीच में मिल जाती है। इसको मैंने किसी मोबाइल चार्जर में से निकाला था। तो ये सारे काम आते रहते हैं, इसीलिए मैं जो है पुराना मोबाइल चार्जर रखा रहता हूँ। तो ये जो मोबाइल चार्जर का सर्किट है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो ये दोनों वायर है रेड रेड, इसमें से जो है एसी करंट जाएगा। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि रेड और ब्लैक है, यहाँ से डीसी करंट मिलेगा। इसमें तो लिखा भी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एन और एल लिखा हुआ है ना, वहाँ से यानी कि हमें न्यूट्रल और लाइन का यहाँ पर कनेक्शन देना है। और यहाँ पर ये जो कैपेसिटर लगा है वहाँ पर लिखा हुआ है पॉजिटिव, वहीं से हमें पॉजिटिव वायर निकालना है और एक जो है दूसरा नेगेटिव तो होगा ही। तो अगर आप इस मोबाइल चार्जर के सर्किट को किसी मोबाइल चार्जर में से निकालते हो तो आप काफ़ी आसानी से देख लोगे कि कौन सा एसी के लिए वायर जाएगा और कौन सा डीसी के लिए वायर जाएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और ये जो हमने एलईडी की बॉडी खाली की थी उसमें हम अब कनेक्शन करना शुरू करेंगे। तो ये जो हमारा मोबाइल चार्जर का सर्किट है उसका एसी वाला वायर है उसको हम इस एलईडी के दोनों टर्मिनल पे कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर एलईडी के अंदर से हम इन दोनों वायर को डालेंगे और डालकर काफ़ी ही आसानी से यहाँ पर थोड़ा सा जो है हम यहाँ पर सोल्ड कर देंगे और ये जो हमारा वायर है कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे तरीके से वायर जो है कनेक्ट हो चुका है। अब चलिए दूसरे वायर को दूसरे टर्मिनल पे इसी प्रोसेस से कनेक्ट कर देते हैं। ठीक है, काफ़ी अच्छे से और काफ़ी आसानी से यहाँ पर जो वायर है यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोनों एसी के लिए जो वायर जा रहे थे अल्टरनेटिव करंट के लिए मोबाइल चार्जिंग सर्किट में, वो कनेक्ट हो चुके हैं एलईडी के दोनों टर्मिनल के साथ। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा सोल्डरिंग यहाँ पर कर देता हूँ ताकि पहले जैसे था वैसे हो जाए और इसे हम किसी होल्डर में लगाएं तो काफ़ी अच्छे से जो है कनेक्ट हो जाए और जो पावर है हमारे मोबाइल चार्जर की सर्किट में चली जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कनेक्शन यहाँ पर हो चुका है एसी करंट के लिए। तो हमने यहाँ पर जो डिफ्यूजर में बजर को लगाया था, इस बजर पे हमें कनेक्ट करना होगा एक कैपेसिटर। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक 25 वोल्ट 2200 माइक्रोफैराड का कैपेसिटर है और ये जो है ज़्यादातर फिल्टर कैपेसिटर के रूप में यूज किया जाता है, यानी कि एसी को डीसी में चेंज करने के लिए, लेकिन हम यहाँ पर इसको दूसरे पर्पज में यूज करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो लाइन बनी हुई है ना, ये नेगेटिव है, ठीक है। तो कैपेसिटर के नेगेटिव वाले लेग को हम कनेक्ट कर देंगे बजर के नेगेटिव वाले वायर के साथ, यानी कि ब्लैक वायर के साथ, ठीक। और यहाँ पर जो कैपेसिटर का पॉजिटिव वाला लेग होगा उसको हम कनेक्ट कर देंगे बजर के रेड वाले वायर के साथ, यानी कि बजर के पॉजिटिव के साथ। सीधा सीधा आपको कनेक्ट करना है, कैपेसिटर के पॉजिटिव नेगेटिव को बजर के पॉजिटिव नेगेटिव के साथ कनेक्ट करना है, जैसा कि यहाँ पर मैंने कनेक्ट कर दिया है। अब इसके बाद ये जो हमारा मोबाइल चार्जर का सर्किट है उससे डीसी वायर आ रहा है। मैंने पहले ही एक ब्लैक और एक रेड वायर यहाँ पर कनेक्ट कर दिया था, यानी कि ब्लैक वायर नेगेटिव होगा और रेड वायर पॉजिटिव होगा। उसको भी हम सीधा सीधा कनेक्ट कर देंगे ये जो कैपेसिटर है उसके पॉजिटिव और नेगेटिव लेग पर। तो चलिए फटाफट से कनेक्ट कर देते हैं। तो इस कैपेसिटर पे जिस तरह से हमने बजर के पॉजिटिव नेगेटिव को कनेक्ट किया है, उसी तरह से हमें चार्जिंग सर्किट से आ रही पॉजिटिव और नेगेटिव वायर को, जो कि हमें 5 वोल्ट डीसी का करंट देगी, उसको यहाँ पर कनेक्ट करना है। तो कनेक्शन बहुत ही इजी है। मोबाइल चार्जर से आ रही पावर को हमें बजर तक पहुंचाना है, लेकिन सिर्फ बीच में एक कैपेसिटर लगाना है, ठीक है। आप अगर इतना छोटा सा कॉन्सेप्ट समझ जाएंगे तो काफ़ी इजीली इसका कनेक्शन कर लेंगे। अब चलिए जो हमने वायर को ऐसे ही कनेक्ट किया था उसको सोल्ड कर देते हैं ताकि ये जो है निकले ना। तो दोस्तों यहाँ पर जो सारे कनेक्शन हैं वो हो चुके हैं, इसके बाद हमें कोई कनेक्शन नहीं करना है। चलिए अब ये काम कैसे करेगा वो मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा एलईडी है उसको हम अगर पावर दे देंगे तो वो पावर चार्जिंग सर्किट में चली जाएगी, चार्जिंग सर्किट से डीसी करंट चला जाएगा बजर में। लेकिन यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा है जो कि पावर को थोड़ी देर तक बचा के रखेगा, जिससे कि बजर जो है जब कोई स्विच दबाएगा तो उसके बाद भी बजता रहे, जब वो छोड़ दे तो चार पाँच सेकेंड तक बजता रहे, ठीक है। तो काफ़ी ही सिंपल कॉन्सेप्ट है। अब चलिए इस कैपेसिटर को यहाँ पर टेप हम लगा देते हैं ताकि ये जो है शॉर्ट सर्किट वगैरह ना हो। तो हमने इस पर टेप लगा दिया है। अब इन सभी चीज़ों को हमें इस एलईडी के बॉडी में फिक्स कर देना है। तो चलिए फटाफट से इसमें जो है फिक्स कर देते हैं। तो ये जो हमारे चार्जिंग सर्किट है उसमें एलईडी लगी हुई है, उसको हम थोड़ा ऊपर कर देंगे ताकि लाइट जो है हमें दिखाई दे जब कोई बेल बजाए तो।
तो यहाँ पर जो मोबाइल चार्जर की सर्किट है उसको हम पलट कर कुछ इस तरीके से ऐसे रख देंगे और वायर वायर को सब हम अंदर डाल देंगे, ठीक है। कैपेसिटर भी उसके अंदर ही है, ठीक। अब चलिए इसको हम आसानी से ऐसे बंद कर देते हैं, कोई शॉर्ट सर्किट का कोई खतरा नहीं है, काफ़ी अच्छे से ये जो है बंद हो गया है दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब चलिए इसका जो डिफ्यूजर है उसको हम एलईडी के बॉडी के साथ चिपका देते हैं। तो यहाँ पर इसको चिपकाने के लिए मैं फेविक्विक का यूज कर रहा हूँ, काफ़ी अच्छे से ये जो है चिपक जाएगा और निकलेगा भी नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो doorbell है वो बनकर तैयार हो चुका है। अब चलिए इसको कैसे आपके घर में इंस्टॉल करना है उसको मैं बता देता हूँ। तो ये काफ़ी अच्छे से बन गया है, आप कहीं भी इसे जो है होल्डर में लगा सकते हैं और उस होल्डर पे एक बेल स्विच लगाकर बाहर लगा सकते हो। चलिए मैं आपको इसका प्रैक्टिकल दिखाता हूँ। तो ये जो हमारा doorbell है इसमें किसी तरह की कोई बैटरी आपको लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये सीधा 220 वोल्ट एसी करंट पे जो आपके घर में आता है उससे चलेगा। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक होल्डर ले रखा है दोस्तों, और उस होल्डर को मैंने कनेक्ट कर दिया है एक यहाँ पर प्लग से। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, होल्डर से सीधा दो वायर ले जाना है और आपको एक प्लग में इस तरीके से लगा देना है, ठीक है। आप इसको बड़ा रख सकते हो, जितनी दूरी हो आपको जहाँ पर बेल लगाना है और आपके दरवाजे की जितनी दूरी हो। यहाँ पर बीच से मैंने यहाँ पर इस वायर को काट दिया ताकि मैं एक स्विच लगा सकूं, ठीक है। अब इस प्रोसेस को आप ध्यान से देखिएगा, काफ़ी आसानी से आप इसे अपने घर में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर बीच से किसी भी एक वायर को आपको काट देना है, जरूरी नहीं कि रेड वाले को काटे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको मैंने काट दिया है। अब हमें चाहिए होगी एक बेल स्विच, ठीक है। तो ये जो बेल स्विच है दोस्तों, ये लटकाने वाला बेल स्विच है। आप चाहो तो बोर्ड में इंस्टॉल करने वाला बेल स्विच भी खरीद सकते हो, अलग अलग तरह के बेल स्विच मिलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको हम पीछे से खोल लेंगे और खोलने के बाद दोस्तों इसको हमने अभी अभी जो वायर को काटा है उनको हम यहाँ पर doorbell वाले स्विच के दोनों टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। काफ़ी इजी कनेक्शन है, आपको सीधा सा कॉन्सेप्ट ये समझना है कि ये जो हमारा होल्डर है उस होल्डर में हम अपने doorbell को लगाएंगे तो इसमें जो है सीधा सीधा पावर जाने लगेगा। अब हमें क्या करना है कि बीच से इसको काट देना है और वहां पे एक स्विच लगा देना है और इस स्विच को हमें अपने दरवाजे पे लगाना है ताकि जब कोई स्विच प्रेस करे तभी जो पावर है वो जो है हमारे doorbell तक पहुंचे, ठीक है। ये सीधा सा कॉन्सेप्ट है आपके स्विच को कनेक्ट करने का। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो स्विच है इस पर ये जो वायर है ये कनेक्ट हो चुके हैं। जिस तरह से मैं कनेक्ट कर रहा हूं आप उस तरह से भी कनेक्ट कर सकते हो, वायर को लंबा करके अपने अनुसार जितनी दूरी हो आपके दरवाजे की, आपके जहां पर आप जो है इस doorbell को लगा रहे हो उतना लंबा लंबा वायर यहां पर आप रख सकते हो अपने अनुसार। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पूरा जो है कंप्लीट हो चुका है। अब चलिए ये जो हमारा doorbell है उसको जो है हम इस होल्डर में लगा देते हैं और इसको जो है पावर देते हैं और देखते हैं कि ये जो हमारा doorbell है वो कैसा काम कर रहा है। तो चलिए स्विच ऑन करते हैं।
तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसका जो साउंड है वो भी काफ़ी ज़्यादा लाउड होने वाला है। आप इसे अगर कहीं भी लगाते हो तो आप इसकी आवाज़ जो है आसानी से अपने घर में कहीं से भी सुन सकते हो। वैसे बजर का जो साउंड होता है वो काफ़ी दूर तक जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा कि हमारा जो ये doorbell है वो कितनी अच्छी तरीके से काम कर रहा है। यहाँ पर ये जो हमारा doorbell है, जैसा कि मार्केट में doorbell मिलता है, एक बार प्रेस करने पर वो कुछ सेकंड तक बजता रहता है, ये सेम उसी तरह काम कर रहा है। एक बार कोई प्रेस करके छोड़ देगा तो ये जो है लगातार कुछ सेकंड तक बजता रहेगा। ठीक है दोस्तों, और ये जो कमाल है, ये कमाल है कैपेसिटर का, जो कि हमने इसके अंदर लगाया है। I hope दोस्तों आपको हमारा ये आइडिया पसंद आया होगा।
तो दोस्तों आपको हमारे इस doorbell की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, हमारा आइडिया अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं कैसे ही नए और अमेजिंग वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय हिंद।